आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूँगी आलू का स्नैक्स, potatosnacks. बस पाँच मिनट में बन जाएगा और इतना बढ़िया बनेगा, बार बार खाने का मन करे। क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट। होली आ रही है दोस्तों, तो होली स्पेशल ये बहुत ही डिलीशियस स्नैक्स है, जिसे कोई भी बना ले बहुत ही इजी तरीके से, simple easy and delicious snacks. तो शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने आलू, दो आलू लिया है मैंने अच्छे से छील करके। छिलका हटा दीजिए, उबला हुआ आलू नहीं है, कच्चा आलू है। इसे इस तरीके से चाकू से हम काट लेंगे, गोल गोल चिप्स जैसे समय काटी हुई, बहुत ज़्यादा पतला नहीं और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है, मीडियम साइज़ का है। अब एक बाउल में पानी डालेंगे, अच्छा ठंडा पानी लीजिए और आलू को डाल करके अच्छे से धो करके निकाल लेंगे। अब एक किचन टॉवल पर आलू को डालिए और अच्छे से इसका पानी सुखा दीजिए इस तरीके से पोंछ पोंछ करके, और सारे पीसेस को अलग अलग कर लीजिए। इसी तरीके के पीसेस काटना। अब एक प्लेट में रख करके वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डाल दीजिए और अच्छे से आलू में मिक्स कर दीजिए। इससे क्या होगा, जब हम इसे डिप करेंगे, डिप में डुबाएँगे, अच्छे से चिपकेगा और बहुत ही बढ़िया आलू का स्नैक्स हमारा तैयार होगा। अब एक बाउल में दो चम्मच बेसन डाल लेंगे। वन हंड्रेड ग्राम मैंने बेसन लिया है और फिफ्टी ग्राम बेसन के अंदर कॉर्नफ्लोर डालेंगे और डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च कितना तीखा खाते हैं उसके हिसाब से डालिए, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लीजिए और एक चम्मच अजवाइन मसल के डाल दीजिए। और थोड़ा ज़्यादा स्पाइसी बनाने के लिए अदरक लहसुन का पेस्ट और बिल्कुल थोड़ा सा काली मिर्च ले लीजिए। वन फोर्थ चम्मच मैंने काली मिर्च लिया है और बारीक कटा हुआ धनिया ले लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा इसे थिक नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, तो एक बार इकट्ठे पानी नहीं डालिए और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस तरीके से लम्स फ्री इसका घोल तैयार कर लीजिए। अच्छे से फेंट दीजिए। अब यहाँ पर देख सकते हो दो से तीन मिनट मैंने अच्छे से इसके घोल को फेंट करके तैयार कर लिया है। अब तेल गरम करेंगे और एक एक आलू के पीस उठाएँगे और डिप करके तेल के अंदर डाल देंगे। इस तरीके का चौड़ा बर्तन लीजिए और चार से पाँच चम्मच तेल डालिए, अच्छे से फ्राई हो जाएगा। अब सारे आलू के पीसेस को इस तरीके से बेसन के अंदर डिप करेंगे और तेल के अंदर डाल देंगे। अब एक तरफ से पक जाए तो दूसरी तरफ इस तरीके से पलट करके अच्छे से पका लीजिए। ऊपर से बढ़िया सा कलर आ जाए, क्रिस्प फ्राई हो जाए, फिर इसे हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर दोनों तरफ से पलट पलट करके मैंने पका लिया है। आप देख सकते हो बढ़िया सा क्रिस्पी हो गया है। अब इसे निकाल करके एक ऑब्जर्विंग पेपर पर रख लीजिए।
तो इस तरीके से आलू का स्नैक्स बनाएँगे, उबालने का झंझट नहीं, ना ही कोई ख़ास मेहनत, घर के ही चीज़ों से बहुत बढ़िया बस पाँच मिनट में स्नैक्स बन के तैयार हो जाएगा। एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी आलू का भजिया। इस तरीके से मैंने एक प्लेट भर के भजिया बनाया है। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, बहुत बढ़िया टेस्टी टेस्टी। आप चाहे शाम के टाइम में बनाए, सुबह के टाइम में बनाए, सफ़र में ले जाए, बहुत ही परफेक्ट रहेगा। आप देख सकते हो कितना बढ़िया अंदर से आलू पक करके तैयार है और ऊपर से क्रिस्पी क्रिस्पी इसका जो हमने बेसन लगाया है वो भी तैयार है। थोड़ा सा चाट मसाला इस पर से स्प्रिंकल कर दीजिए और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो बढ़िया सा potatosnacks आलू का भजिया बन करके तैयार है। इसे कटे हुए प्याज चटनी के साथ सर्व कीजिए। ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।